बोमेंस एसियकप दो हजार चौबिस है भारत प्रबल दावे दार्थी और पूरा टूर्नामेंट में भारती ये बोमेंस टीम ने कजब का प्रतर संदिखाया था भारती अगर हार की बात करें तो बैटिंग ठीक ठाक रही है 165 रन बनाये थे पहले बैटिंग करते हुए और जो कमजोर कड़ी सावित हुई भारत के लिए बो थी गैंदबाजी जिसमें रेनकों सिंग ठाक और और बाकी और जो गैंदबाज है सभी देने निराज किया सेव दिपती सर्मा सबसे बहतरीन गैंदबाज रही पूजा वस्तराकर आको भी ठीक ठाक गैंदबाजी रही लेकिन विकेट किसी को नहीं मिला कि यह वाले एक सफलता थी दिपती सर्मा को और एक बढ़ले बार रन आउट हुगा था तो आट विकेट से भारत को एसी अकब 165 रन जो बनाए थे भारतिय टीम ने उसको आसानी के साथ 19 में ओवर में हासिल कर लिया स्री लंका के लिए और स्री लंका की अगर बल्ले बाजी की बात करें तो चमारी अट्वर पट्टू ने बहतरीन गैंदबाजी की है महादेवी की अगर बात करें उनकी भी बहुत व भारतिय टीम से एसिया कप का टाइटल फिसल चुका है और अब इस पर थोड़ा सा आत में मन्थन जरूर करना होगा और भारतिय अगर अंड़ा नाटिव प्लियर देखें बोमेंस में तो बड़े अच्छे प्लियर हैं अब उनको आगे लाना होगा निखारना होगा और ज बना बना होगा रारतिय देव्गार भारतिय डियर से चुका है और बना जार होगा कप कर लापना है और प्लियर होगाis प्लियर होगारो ही आतिय झा करना होगादल खयर होगां है आता व हूज?